अयुद्ध्या में जो घटा वो सबके लिए शर्मकाविशे एक बारहा साल की बच्चे विपन्न परिवार की दलित वर्ग की उसके साथ दुराचार और फिर सामोहिक दुराचार और जब वो बच्ची गर्वोबती हो गई और उसके तबियत बिगड़ने लगी बुरीत्री के से तब मामला उजागर हुआ फिर दवाब पड़ा तो मुकदमा हुआ और जिस पर मुकदमा हुआ वो व्यक्ति समाजवादी पार्टी का इस्थानिय नेता समाजवादी पार्टी का पदादिकारी नहां और फाईजाबाद लोगसभा सीट से बड़े जोर शोर से जीत कर लोगसभा पहुँचे अवधेश परजाद का खासुल खास उनका निकट का रिष्टा आत्मियता का रिष्टा और मज़े की बात ये कि इतने दिन से इस विशे पर विवाद इस विशे की चर्चा चल रही और शुरुवाद में तो समाजवादी पार्टी के सांसद महोदे ये कहते रहे आई डोंट नो अंग्रेजी में बोलते रहे आई डोंट नो मुझे पता ही नहीं क्या हुआ और अब आप जाके उन्होंने का हमें क्या फासी दे दो अकनिश जी ने आरोपी के डियने की मांग कर दी कि इसका डियने कराओ तब बात सही पकड़ में आएगी शीवपाल जी कह रहे है कि केशव परसाद मोरिया का नार्को टेस्ट कराओ कुल मिला के तस्बीर ये बन रही कि चुकी मुख्य आरोपी एक धर्म विशेश का है इसलिए बोट की राजनीती अयुध्या के इस प्रकरन पर छाती दिख रही है ये बात सच है और उस बोट की राजनीती में उस दलित परिवार की चीखे कहीं गुम हो जाती अगर उत्रपदेश में शाशन ने इतना कड़ा रुख नहीं अपनाया होता अगर इस प्रमुख आरोपी का की बेकरी घर द्वार जमीन जहां जहां कब जाकी तो उस पर बुल्डोजर नहीं चलता धौस्ती भूत नहीं होती चीज़े तो यह जोर जमदस्ते और धवाब के चलते उस बच्ची के परिवार को इस बात के लिए विवश कर देता यह के समझोता करो मुकत्मा बापस लो इसके प्रियास हुए अस्पदाल में भरती बच्ची के पास मुख्य आरोपी ने अपने गुरगे भेजे कि डर से माने तो डरा के मनवाओ रुपिया पाइसा से माने तो रुपिया पाइसा दे के मनवाओ मुकत्मा बापस कराओ लेकिन वो तो भला हो उत्रपदेश की मुक्यमंत्री का कि उन्होंने सीधी लकीर घीज दी कि ना न्याय होगा और ऐसा न्याय होगा जो दिखे है अब सियासी बान चल रहे हैं दोनों तरफ से भाजपा के लोग जो कह रहे हैं समाज़ादी पार्टी के लोग उसका उत्तर दे रहे हैं समासपा के लोग कुछ कह रहे हैं भाजपा की तरफ से उसका उत्तर जा रहा है औ लेकिन कुल मिला के तसमीर है कि आयुध्या में जो हुआ वा राजनेतिक बिरादरी के माथे पर एक और काले टीके लगे ये एक आत्रिक्त पाला टीका है जो आयुध्या से लगा है और जिस सबसे बड़े सवाल पर समाजवादी पार्टी गिर रही है यह सबसे बड़ा सवाल जो उसके चारो और मन रहा है वो यह कि क्या अपराधियों के आरोपियों के DNA टेस्ट करानी की परंपरा रही है क्या इस संभव है कि सारे अपराधियों के DNA टेस्ट पहले हो फिर कारवाई हो एक और दूसरा कि अगर वो हो बच्ची ने उस व्यक्ति का नाम लिया है उसकी पहिंचान बताई है कि इसने मेरे साथ दुशकर्म किया तो क्या इतना परियाप्त नहीं था कि जब तक यह व्यक्ति निर्दोष साबित नहीं हो जाता तब तक के लिए ही सही समाजवादी पार्टी इसको अपने आंगन से निकाल कर बाहर खड़ा कर देती कहती कि हमारा इससे कोई लेना देना नहीं तब शाइद ज्यादा बेहतर इस्थिती होती है वो व्यक्ति अभी तक समाजवादी पार्टी में है और कहीने कहीं से लग रहा है कि समाजवादी पार्टी उसके लिए उसको एक कवर फार दे रही है अगर गलत निकले तो उनको भी माफी मांगनी होगी और यहीं दोशी निकला तब क्या होगा दोशी है कि ने यह तो अदालत ते करेगी लेकिन जेल यात्रा तो तै हो है जेल यात्रा तो सब होगी होगी महिलाओं को किप्रती अपराधों को लेकि जिस जंकी सजगता सविदन शीलता निर्वया कांड के बाद से देश में आई है उसके चलते अब यह तो संभावन है कि यह बाहर रहे जाना तो अंदर पढ़ाएगा और न्याय के कटगरे के सामने आप गुजरेंगे देखा जाएगा कि अदालते क्या फैसला सुनाती लेकिन उस नन्नी बारा साल की बच्ची की चीखें हम सब से प्रश्ण कर रही है कि क्या राजनीतिक वर्ग के लोग ऐसे कांड करेंगे एक और दूसरा कि क्या राजनीति, बोटनीति, गरीब और दलित परिवार की बेटी की चीख से बड़ी हो जाएगी बड़ा प्रश्ण है, मानवी ये प्रश्ण है, भाजपा, सपा, वसपा, कांग्रिस अपनी जगा लेकिन ये प्रश्णा बड़ा है और सब के लिए है हमारे साथियों ने इस पर एक रिपोर्ट तयार की, उस रिपोर्ट को देखिए, फिर महमानों से परचे कराते हैं और फिर बहस में चलते हैं अयोध्या में 12 साल की एक बच्ची के साथ गैंग रेव वाली बरबरता के बाद, अब सियासी संग्राम भी जोनों पर है पिछडी जाती की बच्ची के साथ हुए इस कुप क्रत्य में मोईद खान नाम के सपा नेता का किरतार सामने आया है और यनेता सपा सांसद अफदेश प्रसाद का करीबी बताया जा रहा है आयोध्या के पूरा कलंदर इलाके की इस घटना में आरोप है कि सपा नेता की बेकरी में बालिका के साथ बलादकार हुआ वीडियो के जरिये ब्लैक मेलिंग की गई और इसका खुलासा तब हुआ जब लड़की दो महिने की गर्ववती हो गई वहीं अब कंभीर हालात में लड़की को लखनव रैफर किया गया है बीजेपी के डेलिगेशन ने परिवार की पीड़ा पर चार पन्नू की रिपोर्ट भी बनाई है वहीं सीएम योगी के बुल्डोसर की कारवाई भी जारी है बीजेपी इस कांड को लेकर सपा पर पूरी तरह हमला वर है मुईद खान के कारणामे से सपा सांसद भी कटखरे में है अजुद्या का जो मामला है जी बहुत ही तरनाक है सरनाक है पिर्टा के साथ समाजबादी पाठी पूरी तरह से खड़ा जो भी कल्पित है उसके खिलाब कानून में जितनी कड़ी से कड़ी सजा हो कड़ी से कड़ी सजा हो, सजा दिलाई जाए और जो भी आरूपी हो यहां तक उसको फांसी दिलाई जाए लोगसभा चुनाव में अयोध्या की जीत के जशन पर इस कांड ने ग्रहन लगा दिया है जिस सीट पर चीत पर सपा देश भर में जंडा बुलंद कर रही थी, अब उसी अयोध्या में फंस्ती नजर आ रही है हाला कि अखले इश्यादव लगातार इस मामले में डियने टेस्ट की मांग कर रहे हैं और उनकी इस मांग पर भी घमासान मचा है जिसमें कोई पॉलिटिकल पार्टी अगर समाज़ादी पार्टी ये बात कहती है कि डियने टेस्ट होना चाहिए कैसे मुख्यमंत्री हैं ये इने कौन राय दे रहा है ये कानून किसका संसोदित है ये इनी का संसोदित कानून है दोजार तेईस का जिसमें ये कहा गया है कि डियने टेस्ट होना चाहिए अगर साथ साथ से जाद है किसी की सजा का कोई प्रावदान है तो तो क्या गलत मांगा और उनके परिबार के लोग कह रहे हैं और वहां भी पुलिस सच्चाई जानती है हमारे पतकार साथ ही भी जानते हैं सच्चाई वहां की पुलिस जब बीजे पी के इसारे पर और वो सच्चाई से अगर काम करना चाहते तो उनोंने क्या किया उन अधिकारियों के किलाफ कारवाई कर दी तमाम अधिकारी ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि हमें तो नौकरी बचानी है हम क्या करें अखिलेश यादव से लेकर अफधेश प्रसाद तक अफधेश प्रसाद से लेकर शिवबाल यादव तक सपाई खेमे से जहां हर मूर्चे पर जमे हैं तो वहीं सीम योगी और केश्व मौरे भी चमकर प्रहार कर रहे हैं बस्पा सुप्रीमो मायवती के अलावा संजय निशाद और ओपी राजभर भी पिछडी जाती का मुद्द उठा कर लगातार हमलावर हैं जो अकिलेश जी कह रहे हैं उनके पिता जी का बयान मुझे आज भी याद है उन्होंने कहा था कि बच्चों से गल्ती हो जाती है उस समय नार्कोटेश्ट की बात उस समय जबान नहीं कुली उस समय के लेजी की आज बोल ले हैं किशनाते बोल ले हैं नय तिकता के आधार पर उस सांसत को इस्थिपा दे देना चाहिए और समाजवादी पार्टी के मुकिया अखलिस यादव जी को ऐसे सांसत से स्थिपा ले लेना चाहिए बहरहाद चार जून के बाद जिस आयोध्या को लेकर विपक्षी दलों का कार्वा कोला हल कर रहा था आज उसी अयोध्या के कांड ने विपक्ष को बैक फुट पर धकेल दिया है वहीं अयोध्या की मिलकीपूर समेत दस सीटों पर उप्चनाव भी है ऐसे में सपा के लिए संकट बड़ा विकट होता दिख रहा है संकट विकट है क्रतिष्ठा दाउं पर लग गई मैं मनोशाब का फर्चेक राद है अशोक पांडे जी है ना ज्टीफ न égalद मथ कि जैन साब, राजनीत तो अपनी जगह है लेकिन अगर निर्भया कांड के बाद जो तमाम संशोधन किये गए कानूनों में और उनको इस ढंका बनाया गया कि महिला अपराद के प्रती जीरो टॉलरेंस रहे कानून में तो अगर उस बच्ची ने कहा कि भई इस आदमी ने हमारे साथ दुशकर्म किया फिर फोटो बनाई फोटो बनाके डरा धमका के फिर गैंग रेप की स्थित्री बंती रहे और उसके चलते यह हुआ कि बच्ची हो गई गर्वबती अब उसके इतना ही परियाप्त नहीं होना चाहिए वेप्ती की ग्रफतारी के लिए और उस पर मुगदमा चलाने के लिए जैन्जाब देखे जैसा मैंने पढ़ा है जे रेजिस्ट्रेट के सामने भी बच्ची का बयान हो चुका है नाबालिक है उसको बहुत से प्रिविलिजियल्स एक्ट के तहत मिलते हैं तोला वर्ष्टे कम आयूदी है जिसमें गंभीर प्रावधान है तो यह जब एक बार मेजिस्ट्रेट के सामने बयान हो जाता है यह कोई मेंडेटरी नहीं है कि नार्कोट यह डिने टेस्ट कराया जाए पास्ट में ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं हम लोगों ने कराया था मदविता शुकला का जो कवीत तृओ लूए उसको वो गर्वती थी और उसका बने वो फीटस जो है कबजे में नहीं लिया गया था लेड बॉडि को वापिस बुलवा के लखीन पुर के रास्ते से वसका ने लिया गया और ऊक्टिस ने प्रिज़र्ड गिया उसका बने त पार्थी उसमें दोशी साबित है एक आज केस मुझे इस प्रकार का याद है पर यह रेरिस्ट ओफ रेर केसे में हुआ है जहां पर की एक पुलिटिकली संबेदन्शील मसला था और इस केस में मैं समझता हूँ बच्ची का बयान उसके परिवारी जनों का बयान वो परियाप है तो पारा साल की बच्ची है कोई बड़ी उम्र की महिला नहीं है और अगर उसमें बयान दिया है हां यह मेरा मानना है कि केस के अगर विवेचक चाहें वहां के पुलिस अधिकारी चाहें तो डियने करा सकते हैं फुक्ता केस बनेगा मैच करा सकते हैं राजू खान और मो और मद्बूती आएगी और मैंने पढ़ा था पेपर में कि वहां के वेवेचर और सीनियर आफ्सद इस पर विचार कर रहे हैं कि डी एने टेस्ट करा दिया चाहिए यह कोई कंपलसरी नहीं होता है पर कराना चाहिए कराया जा सकता है और मेरे खाल से शैद जैसा मेरा मानना ह है कि अधिया पुलिस इसमें कराने पर विचार गंभीरता से कर रहे हैं डॉक्टर नीती शर्माग पास्टर लूँ उससे पर बात कहूंगा कि कुछ मर्यादाएं राजनेतिक दलों के सामने रहनी चाहिए उनका उनको पालन करना चाहिए एक लोक लाज भी होता है एक लोक मन शब्द दूर शब्द बेड़े महत्पूर्ण है जिनको राजनेति में जो लूग राजनेतिक जीवन में उनके लिए DNA होगा नारको होगा इससे और डबल गंभीर टेस्ट होगा ये एजिंसियों पर छोड़िये जो कानून व्यवस्था में उस दिशा में इस तरह के टेस्ट के लिए जिम्मेदार तरक है क्या या जो वो आरोपी है मोईद खान और दूसरा राजू खान उनके लोग अदालत चाहके यह मांग करें दो बाते हो सकते हैं राजनेतिक दलों को इस तरह की मांगों से दूर हो जाना चाहिए बारा साल की बच्ची अत्यंत पिछडे वर्ग की बाली का अत्यंत गरीब परिवार वो उसका ना सपा से चुनाब लड़ने का इरादा ना बसपा से ना भाजपा से ना कांग्रेस से ना उसका किसी कोटा पर्मिट ठेका पट्टे से कोई ले ना दे ना उस परिवार का कि भाई बिजनिस की राइबरली या इसलिए कोई केस लिखा देंगी नहीं न बारा साल की बच्ची कितनी बड़ी होती है इस बड़ा प्रशन है निती शर्मा जी मुझे लग रहा है कि उस पर सियासत ज्यादा हो रहे है और बच्ची के का जीवन जिस धंकी उसमें फस गया चक्रवियू में उसकी जो आंसू है उसकी जो पीडा है उसकी चर्चा नहीं हो रहे है चर्चा हो रही कि भई फलाने बच जाए और फलाने फस जाए निती जी नमस्कार अमिताब जी नमस्कार आपके पूरे पैनल पर एक मात्र महिला बैठी हो और यह सोच के मेरी रूह कांप रही है कि एक बारा साल की मासूम बच्ची दो महीने तक किस प्रकार से शारिरिक मा आज समाजवादी पार्टी के सुप्रीमों का जो बयान आया है कि DNA टेस्ट कराओ यह राजवीती में नीचता की पराकाष्ठा की पराकाष्ठा को भी लांग रहा है मैं पूछना चाहती मूँ अखिलेश यादव और दिंपल यादव कि अगर यह बेटी होती तो क्या यह DNA टेस्ट करवाते क्या यह प्रियांका गांदी की बेटी होती तो क्या यह DNA टेस्ट करवाते आपको अंदाज़ा भी है कि एक हत्या होती है तो आदमी का शरीर एक बार मरता है लेकिन एक बलातकार में आत्मा बार बार मरती है जब तक बच्ची जीवित रहेगी यह और इसक अमाज, जहां पे सजजित होगर बैठा हुआ है, यह सब के सब उसकी आत्मा को, उसके शरीर को, उसकी अंतंग सांस तक बार बार उसका चीहरण करेंगे। आप कलपना भी नहीं कर सकते उस पीडा को जिस पीडा पे यह सियासी रोटी सेखने का प्रयास कर रहे हैं। यह वही लोग थे ना, जो बोलते थे कि हम पीडिया के लिए आएं। इनका पीडिया यह है कि प्रेगनेंट डलित अबला यह इनकी पीडिया की असली परिभाष्या है। यह बोलते हैं कि लड़के हैं लड़कों से गलतियां हो जाते हैं। यह मार्केट का कराईए जो बोलते हैं कि किसी निड़दोस को अपर्गों अपराइद खांड़िया है। अब कराई आधे निडोष को अपरादी नहीं मानना चाहिए जैसे यह गायाजने बनके बैटे हुआ और रेपिस को संरक्षन दे रहे हैं। यह DNA टेस्स कराना है, तो इस समाज का कराई है, कि वो कौन सी विचार धारा, वो क्या मान सिकता, कि नियूनता है, यह बारा साल की बच्चे को भी यह लोग नहीं पक्सकता है. ठीक, ठीक नितिजी, आज सपा को सोचने की आरश करता है, आता हूँ, दुबारा आता हूँ अपकास, मनोजी, आयुध्या ने फईजाबाद लोग समवा सीट पर जब समाजबादी पार्टी ने जीत हासिल की, तो उसने उस एक इकलोती सीट ने, यू तो वो एक ही सीट है, लेकिन उस अकेली सीट ने आपकी 36 अन्य विजेयों को से भी उपर उठाकर खड़ा कर दिया, इसी नाते अबधेश आईकोनिक फिगर बने, समाजबादी पार्टी के पोस्टर बॉए बने, फईजाबाद से लेकर, मिलकीपूर से लेकर और लोग सभा के पतल तक, उनका ए एक हो रहा था, मेसेजिंग हो रही थी और बाकी विपक्षी दल भी उसमें आपके पीछे खड़े थे, कि भाई, समाजबादी पार्टी के अबधेश परसाद ने आउध्या में भाजपाग भारा दिया, एक टेंपो बन रहा था, एक धारना बन रही थी, यह जो मसला आया और इसमें जो आरोपी है, मुख्या आरोपी मोहित खान उसकी और अबधेश परसाद की जो निकटता और उसके बाद कुछ दिनों तक अबधेश परसाद का यह कहना कि I don't know, मुझे पता ने, क्या जब आप मांगोगे, जब मैंने कही दिया पता नहीं तो पता नहीं, जब अगर फासी संबा हो तो फासी सजा देओ, अगर दोशी पाये जाए, क्या आपको लगता है कि वो जो एक टेम्पू बना था, आउध्या जीतने वाला राजनेतिक एक धाड़ना जो नेरिटिव बन रहा था, उसको धक्का पहुँचा है, अब देश परसाद की चलते? बहुत बहुत धन्यवाद, मेरी माँ ये थी, अमिताब की मुझसे सबसे पहले सवाल पूछे जाए, चुकि आपकी रिपोर्ट, आपकी ओपनिंग रिमार्क, और पूरे देश में जो चर्चा है, वो समाजवादी पार्टी से सवाल पूछने की है, और ग्यान दिखाने का ग्यान बताने का, तो कर्टा करके हमसे सवाल पहले पूछे चुकि हम उत्तर से बरे पढ़ें, और आप दूसरे दूसरों कर रहे ले रहें, इसमें थोड़ा सामया पत्ती है, अच्छा जादर पूछे चुकि गुमराक कर दिया है, ठीक, इस देश में वर्ग ऐसा है जी, कि जिसका मैं नाम ने रहूँँगा, समझदार समझ जाएंगे, उनमें नयायिक चरित्र नहीं होता है, और उस वर्ग में भी एस जाती है, उनजाती के नहीं होता है, जब कोई नयाय की बात कर ले, तो फिर उसको अनयाय नजर आने लगता है, राष्टे दूसरों जी जिनकी फोटो आप चला रहे हैं यह हमारी पार्टी के लगर अध्यच है और इनकी उम्र लगभग सत्तर साल है सत्तर साल का मतलब हमारे क्या से एक जैन साथ बहतर समझते होंगे उनको एक लंबा समय हो गया है रेटार्मेंट का तो अब मुझे इस पर्ष रूप से कहना पड़ेगा अगर कोई सतर साल का वेक्षी जिसको रेप का आरूपी बना जा रहा है बयान के आधार पे तो क्या वो अपने लिए न्याय की बात भी न करें कि वह यह मेरा डियनिस चेक करा लो मैं रेप कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं रेप करने के लायक हो कि नहीं हूं इसमें कौन से न्याय की बात हो गई इसमें कौन से न्याय की बात हो गई और अगर हमने उठा दिया सवा तो दूसरों के घरितों गईवों की बेटियों को उनकी डोलियां अपने घर में मंगवाते थे याद तो होगा अगर खोदने पर आएंगे तो इस देश की जिटनी भी परंपराय रही है मिताब जी वो सब खोद के रखी जाएंगे हम किसी के सपच्छ में नहीं है अपर आग कि बेटी के साथ जो इतना भीबस्त कार हुआ उसको कहा किसी ने की फासी चड़ा देना है किसी के हैथियत उन्हीं लोगों की बात कर रहा हूं उनमें न्याइस चरित्र नहीं होता है और जो हमारी नीटी स्वर्माजी बेटी है कहा थी बना अरसके केस में तब इनका चरित्र इनकी घ्यान खता हो गया थे क्या हातरतों की बेटी पर जब और नोड़ें लोगों के बारे में कहा है कि लड़के हैं बल्लकों से गल्पी हो जाती है वहाँ भी आपसी संबंद ही था आपसी संबंद समस्ते ना जिसको लिविंग रिलेशन आप और कानून की भासा में कहा जाता है तब वह उनका जरूर कोट किया जाएगा बयान नेताजी ने कहा था कि लड़के हैं लड़कों से गलती हो जाती है और जो लोग वीडि हम न्याइक चरित्र वाले लोग हैं जो हका है वो कहेंगे ठीक हमारे साथ बीजेपी के लोगों ने हमसे कहा कि आरोप लगा दिया कि हमारे साथ रेप किया जया याद नहीं है क्या प? अपलोग भूल जाते हैं किसे सरी चातना आधी पाकिए आपनी बात के लताए है ठीक है बिल्कूल करे खूँब करे बात करने की इस देश में बाकी किसी के आजादी हो नँक बात करने की सबको आजादी है खूब आजादी है जाती की बात आई कुछ हो आस अशुक तो इस बात को देहां जरूर रखना होगा कि जो बच्ची है वो समाज के सबसे निचले पाइदान पर खड़ी है उसो और उसका परिवार उसी की बकालत हो रहे है ना फिर उससे निचले पाज़ान क्या है समाज में वो तो खुद सबसे निचले पाज़ान पर खड़ा है परिवार भाई ठाकुर पामण के लाई तो नहीं हो रही ना जिस वर इशारा किया जा रहा था मलाह है तब इसलिए राजनेतिक लोगों को यह वानी सहीम जरूर रखना चाहिए चुकि यह जाती का मामला होता है बड़ा संवेदन शील होता है इसमें एक बार बोलते है और सव बार उसकी ध्वनी समाज में गूशती है अलग अलग धंग से वो फिर बड़ा नुकसान देती है कई बार पर वह बदा लगता है कि दस साल पहले बोला था और दस साल तक उसका नुकसान हो रहा है अशोक पांडे जी समाजवादी पार्टी कह रही है कि वाई अगर जो 2023 में कानून बदला जिस कानून में कहा गया है डिये ने वही तो हमने कह दिया तो इसमें क्यों हंगामा हो रहा है और अवधेश परसाद कह रहे हैं कि अगर मद्दोशी पाया जाए मोहित खान तो उसके फासी चड़ा दो यह नहीं मानेंगे क्योंकि डली तक गरीब की बेटी है और हर हर हालत में अखलेश यादो बचाने का अंतिम को प्रयास कर रहे हैं उस अपरादी का जबकि बेटी ने खुले आपका है कि महीनों से वरिस सपानेता मोहिन खान उनके लोगों ने मेरे साथ बलतकार किया है इस इसके अलावा कुछ सॉई नहीं और इन्ने की बात करके अखलेस से लिए देश की सारे माताओं बेहनों को बेजवत करनेका काम्टिया उनकी भी बेटी है उनकी भी बहन होगी लेकिन इस तरह की भासा बोलना दुर्भाग जनक है अपमान जनक है हिंदुस्तान की माताओं सावित्री के लिए अफमान है कि यह वो कह रही है मेरे साथ फुलतकार हुआ है तो अख्रेश यादो हगर की प्रयास कर रहे हैं फुलतकारी को बचाने का वही वासा मुलायम जिंग बोलते हैं नौजवानों से तर्फिया हो जाया करती हैं जब हमवासी की सजा का पुरावधान ला रहे ते अख्रेश यादो चस्क करके वुरिश्त तो पानेता मुहीं खान को बचाने का काम कर रहे हैं वो इकाम मनोजू को रहे हैं सब चट्के बच्टे हैं बलतकारियों का मेरा कर रहे हैं एक सब्सक्राइब कर रहे हैं एक सब्सक्राइब करेंगे और दो साथ क्या फासी दे दोगे जो नए नए ध्या के लार्या हुए है अले मर्यादा पुसोत्तम कावाद हुआ जिला है मालिक जरा साबी सीखो एक धलित पिशड़ी जात की बेटी के साथ रेप होता है सपाई रेप करते हैं अब यह आई पतियाने का काम कर रहे हैं इससे बना दुरभागिक्ता हो ठीक ठीक अशोग जी रुखना हो का मैं जैन सा चहसीत का मैं जोटे हैं यह सुस्क्राइव है ऐस बाद को खाया को इस बात को गांट बशासे बाद mana का बंढट Pig चलता हो यहां नहीं चल्चाइगा जोतनी हैस्याथ हैं किसी भी पैंदिस्ट की इउस तनी दूसरे की पैनलिस्ट कौन होते एक दूसरी की हैश्ट ने करेंगे आप तराजी लेकि बैटेंगे यसरी आप अपनी पालटी की प्रवकता है या पैसे कह सकते हैं इनकी हैश्ट क्या है इसे सवाल पूझेगे ज़शन पाते यार कि दिक्टेटर सिप रहां क्या नहीं, आप अपनी पार्टी की प्रबगता है वो अपनी प्रबगता है इसलिए म्रियादा का ख्याल जरूर रखें जैन्जब LEGO एक बड़ी विच्छेतरसी बात है सामाने रूप से ये भी देखा जाता है कि व्यक्ती का मोटिव क्या है किसी को डिफेम करने का क्या जूटा मुकदमा लिखा दिया तो उसके पीछे देखा जाता लिखाने वाले का है विच्वेल ओफेंडर है क्या साल में एक गाद मुकदमा लिखाता है ठेका पट्टी की कोई लड़ाई है राजनीतिक कोई प्रतिजन देता है नहीं मेरकाल से देखे जाते हैं यह प्राइमर फिसाई तो यही देखा जाता कि जिसने मुकदमा लिखाया उसका कोई इसमें लफड़ा जपड़ा है क्या जैन जाब कि इस पर राजनीत हो रही है वो रखी है पताया गया है कि बेकरी में ही काम करती है पता की दो वर्ष पहले बिस्क्यू हो गई पहन है और माँ है कि मिलकर अपना परिवार का बुजारा कर रही है इसमें कोई दोर आए नहीं है कि प्रिग्नेंसी है और वारा साल की बच्ची की प्रिग्नेंसी को टर्मिनेट करने का वो भी उसके उपर भी उसके चिंतन चल रहा है उसको शैद आज के जी एम्यू लखनो शिप्ट किया गया यहां पर बहतर प्रीट्मेंट बिल से जो सरक कार के आरोप लगाए है pinky के सामने बयान दिया है जो अपरात की प्रस्ट गूमी है उसे बड़ा ऊट्यस सा है के बारा साल की बच्ची है कोई अधेड़ उम्र की महिला नहीं है मैंने पहले भी कहा अगर उसने आरोप लगा एक हैं वे तकि मैंने के सामने लिए प्रियार। पर जैसा मैंने पहले भी कहा, क्योंकि देखें, कोई और circumstantial evidence नहीं है, जैसे सिमन स्टेंस होते हैं, और चीजें हैं, मौके से कुछ और कोई कपड़े हैं, वो सब बरामत की नहीं हो सकती है, तो वो इसमें जो है, अगर DNA टेस्ट करा लिया जाए, तो मैं समझता हूं कि एक सबूत अभ्युक्तों के विरुद्द बनेगा, मैच करा लिया जाए, अगर दो ही ने उसके साथ बलावकार किया है, जैसा बच्ची का कथन है, तो अवश्य ही उसमें से एक ना एक का DNA मैच करेगा, और वो बहुत मजबूती देगा, जैन साब, एक सवाल मेरे जहन में आत है, चार लोगों ने रेप किया, दो लोगों ने रेप किया, एक से अधिक लोगों ने रेप किया, एक सीन रख रहा हूँ, DNA कराया गया, जो लोग फ्रेम में थे उनके सब के, ठिक, उसके जो बच्चा है गरव में उससे DNA मैच हुआ, ठिक, तब तो एक ही का होगा, और बल तो यह लेकिन प्लाजकर तो अपराद है न है यह कताई भी दूसरों को रहा किस बात से नहीं मिलें जो बयान है बच्छी का उसी पर उसी पर चाटशीट लगेंगी उसी पर ट्रायल होगा और ट्रायल होगा और मेरा यह मानना है कि इसमें लाइफ इंप्रिजन्मेंट से कम की सजा भी नहीं है एक बारा साल की बच्छी के साथ इस परकार का अपराद करना मेजिस्ट्रेट के समक्ष बयान होना यह बहुत बहुत एक कमभीर अपराद है और इसकी भीरता डियने जिससे मैच करेगा उससे तो होगी ही पर ज जिससे पर उसने आरोग लगाए हैं सबसे DNA मैच करना जैसा कि आप भी जानते हैं यह संभव नहीं हर किसी से DNA मैच नहीं करता इसने एक ही से मैच करेगा और जो आरोग उसने लगाए हैं कोड के समक्षव उसने रिपीट किये हैं चार्ठीट उसी पर लगे मूल प्रश्ण अब ही है, DNA एक से मैच करेगा, कन्या कह रहे ही है कि मेरे साथ सामोहिक दुशकर्म हुआ, और कई लंबे समय तक हुआ, बाकी लोग क्या DNA की याड में छूटने की गुणा गनित में लगे हैं, और अगर नहीं, तो DNA का शोर क्यों, अन्त तहा, 164 के बयान के बाद बच्ची के पुलिस को तो अपनी कारवाई करनी ही चाहिए, और न्याय के अदालत में, न्याय के शिक्षी के भीतर दाके उनको खड़ा करना चाहिए, नीती शर्मा जी, प्रश्ण हुआ ही है, एक से DNA मैच हुआ लड़की, हाइपोटेटिकल, मानी जे मैच हुआ किसी X से, ठिक, और पुलिए कहरें, बाई और जेड ने भी मेरे साथ दुषकर्म किया, तब क्या करें, अगर हम DNA की भुक के हिजाब से चलें तो बाई और जेड तो बाहर हो गए, वो तो पान खाग गूम सकते हैं पर कहीं, बाई जेड बाहर नहीं हुए केवर, सता के परवक्ता को आपने सुना नहीं, वो तो सतर साल के एक बज़ुर्ग को भी बाहर कर रहे हैं, अगर सौ साल का भी होता ना, Mr. Yadav, और आपकी बेटी होती इसकी जगह, तो मैं आपसे पूछती, कि वो क्या कर सकतर, क्या नहीं कर सकता, शरम नहीं आती, आपको इस मंच पे, एक बारा साल की बच्ची के साथ, एक सतर साल के बुड़े ने किया, उसकी मानसिक्ता को सोचते हुए, और यहां पे आप उसको डिफेंड कर रहे हैं, लिविन रिलिशन्शिप के साथ, आपको शरम आती है, यह बोलते हुए भी क्या राजनीती इतनी प्रिय हो गई, क्या 20 परसन को साधना, इतना प्रिय हो गया, क्या सतर को सिसीट के साथ, आपको चिपकना इतना प्रिय हो गया, कि आप सम्वेलन, दीन की भी पड़ा काश्टा को लांग गए, आपको शरम नहीं आती है, कि आप भी X, Y, Z की बात कर रह रही हूं, या DNA का सवाल ही नहीं है, मिताब जी, आप कल्पना करिये, उस बच्ची को वो किस पीड़ा से गुजरी होगी, उस बच्ची को वो किस पीड़ा से जिन्दगी बर्ग हुज रही हो और उसका परिवार, और ऐसे कितने ही महिला हैं, कितनी बच्चियां होंगी, ज किया उमर थी, कौन X था, कुन Y था, किसका Z मिला, शरम आनी चाहिए इस मंच में अगर हमें बात कर रहे हैं, निश्यरुक से शरम आनी चाहिए, घोर से घोर सजा, यह तो बुल्डोजर की बात कर रहे हैं, जीविक तो उस आजमे के ओपर अगर वो अपराद ही पाया जाए इतनी खोफनाक सजा इन अपराधियों को बलतकारियों को कि वो कर्पना भी न करने से पेले उनकी रूप काम जाएगा, यह केवाल अपराधियों का संब्रक्शन करने वाली पार्टी यहाँ पर बैठी है और आज इसका जवाब देने लिए अगर बात करो, आगए आगए आगए बात, मिन नीती जागे, मनो जी, मैं वही मूल प्रशन पर लाओंगा, डियने यह इस्थापित कर देगा वैज्ञानिक रूप से के बेटी के गर्व में जो है, बच्चा है, उसका मैच कर गया तो माना जागे वह यह व्यक्ती जिम्मेदार है इस संतान के लिए, ब अपराद बलातकार बहुत बिकट है भाई, छोटा अपराद थोड़ीना है, मित्र बलातकार, डियने से एक्स आइडेंटिफाई हो गया, चलो, अब बाई और जैड वहीं से अपना एक एक पान खाया और निकल लिये, मोर्साइकल बाइट के, बोले मेरे तर डियने आया न है, that is not the case, मित्र, वो बच्ची कह रही मेरे साथ सामोहित दुश्कर्म हुआ, मनोजी, अमिताब जी मैंने बड़े पेशंस के साथ सुना, जी, और लगातार पर्सनल लिटी सरवा ने अटक किया, आचोख पाढ़ने ने अटक किया, पर्सनल अटक किया, मेरी बेटी तक चल में लिया, मैं चाहता तो जो कुछ चाहता वह बोल देता, तुरंद बोल देता, मैं आज आरोप लगा रहा हूं, जितने भी सर्मा जाती के बलाकारी हैं, वो नीती सर्मा के घर के हैं रिस्तेदार हैं, इस देश के यह मैं एलानिया बोल रहा हूं, और पांडे नाम के जित एक लड़की के साथ अपराद हुआ बलाकार हुआ और सीस प्रेगनेंट अगर प्रेगनेंट है तो डियने तो चेक ही होगा क्यों चेक होगा क्योंकि उसके पेट में किसका बच्चा पल रहा यह एक बड़ा प्रश्ण है यह पहला सवाल हम किसी को पचारों नहीं चाहते हैं समाचादी पाटी पे आरोप लग रहा है और हम एक राजनी सिग दला है हम पर लगत आरोप लगते हैं एक आरोपा मिताब जी आपका बड़ा ज्यान बड़ा है बदाएं बदाएं में दो यर्चियों को पांग दिया गया था पेड़ पे सर्युक्त राज संग तक भी जो जंग उठा कसके और जानते क्या कहा गया था हत्या है बात को जाच हुई CBI ने क्या निकाला वह और किलिंग थी अब बताया गया उत्तर प्रदेश का लॉन अर्डर बिल्कुल बेकार है वारूप हमने जेला हमारे हिस्ते में गया माबाप वो तो जाच की बाद पतर चला फिक इसी तरह उत्तर प्रदेश में जो केस उठा के देखलो समाज वादी पार्टी के जिम्में जाता है हमसकता में नहीं है किसका दोस है और कितनी गोलिया चली है कितने इंकाउंटर हो Renault कितने लोगों को माड़ा गया कितने लोगों के घर गए गिराए गये और आज की स सब्सक्राइब नहीं है जवाहर यादाओं की हत्याक के आरोपियो को योगी राजित पिना सजा माफ करके बाहर निकाल देते हैं समाजवादी पार्टी के बिदायक से बिदायक से हत्या की गई थी एक एसा तालिस से कहा ना इस चरित्र गुज गया हम किसी के पार्टी पे ठीक अब रुक जाओ आगे बाद आगे अशोक पांडे जी प्रश्ण फिर वही है बच्ची के गर्भ में किसका बच्चा यह डी एने प्रूफ कर देगा बच्ची के शरीर के साथ कितनों ने नोचा खसोटी की कितने राक्षा उसके शरीर के साथ व्यवचार कर गए ये कईसे जाच होगी डी ये में तो आएका नहीं है फिर क्या करें बंद करतें फाइल अशुक पांडी जी अब क्या अब आभी ने अब आशुक पांडी जी तो आ लेडिक कानून में है कि वह जिसके साथ बलतकार हुआ है एक चोटी शी बच्ची के साथ कितना शर्मनाक है और किस तरह से बेसर्म होके मनोज बोल है है बड़ी ह तो आज वह बहुते उस बेटी की लास का भी प्रकार नहीं चाहता इस बार को मनोज अपने आप सी कार करते हैं कि अगर इनकी सरकार होती तो रेपिस्ट बाहर होते और वहां बेटी की लास ना मिलती कितनी बड़ा अच्छा है योगी आदितनाद जी की सरकार है चीरो डार कि अगर इनकी सरकार है कोई भी बलतकारी बचने वाला नहीं है लादा अगर प्रदेश के लाओन आदा को पस्तेवत पर बना दिया आदो पचार नहीं है पुल्स कस्टडी में पसार नहीं कोई बच्छे का पहोत नहीं है यादो मुसल्मान कर राम लेगा है ऐसे मुसमान प्रदेश के साथ समाजवादी पार्टी के गुंडों ने बलतकार निसाद ही था बचाओने प्रयाद अगरे इता विदार अब मनों पेटी के साथ किया सब्सक्राइब कर रहे हैं जर्म ना कि मालूपर नहीं को पहलों का बबाद करता नहीं है अब बचाओने वाले लोग हैं देख लो इनका साथी चहरा यह लोग पालतकारी के साथ करे हैं किस ने किया था यही लोग किये थे यही लोग थे जो अधीक हमत से बुक्तार अंसारी जैसे लोगों को अरे हच्चा कर दिये तक भी नहीं बता वोड़ा यह लोगी अधीक रात में हच्चा को परवादी आओ चाच्या करा होगे इतना पेसर को हो तीवी दिए हच्चा की गए उच्चा मधून देख हो कर नहीं आती नहीं कर आती जैन साब एक विशे और होता है हमने जितना समझा है कानून की पढ़ाई तो नहीं की लेगि पत्रकारिता में चुकी बहुत सारी चीज़ें आप सीखते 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 कि अपराद क्या है उसके विवेचना क्या होना चाहिए क्या न्याय पूर्ण लगेगा विवेख पूर्ण लगेगा सब कुछ किताब में नहीं लिखा होता जहां बच्ची जिला स्पताल में थी दो दिन पहले रात में वहां दो लोग गए जो इस मुख्य आरोपी के नस्दीकी है और वहां पुलिटिकली ओधेदार मी है उस इलाके में पंचायत का कोई देख्षे कोई कुछ है इस टाइप के जो बहिए टाइप पे जो लोग होते हैं वो दो लोग गए और वहां इसके परिवार से कहा गया कि भाई दो में से एक रास्ता चुल लो या तो आपको वहटाने रास्ते से या रुपिया पैसा ले लो लेकिन केस वापस लेना होगा इस मसले के बाद उस परिवार ने फिर जब संपर किया शाषन प्रशाषन से तो सीक्यूरिटी लगाई गई दिस हुआ देट हुआ वो तो हुए हुआ उन दोनों के घलाब भी मुगदमा हुआ अब सवाल उठता है जब कोई लेना देना नहीं एक्स का तो एक्स के लिए फिल्डिंग करने कोई बाई और जेट क्यों जाएंगे वहाँ अस्पताल तो जानी रहें अस्पताल जाएंगे तो फिप्टी-फिप्टी है बच्चा लड़की मान भी सकती है और बात चौले में भी आ सकती है जेन साथ इस सामानी समझ की बात जब सामानी विक्ति को समझ में आती है तो जो लोग law enforcement agencies में हैं उनको समझ नहीं आती ये लोग 17 कथा क अबने तो गए नहीं थे इस्फिताल ना उसको बुक्य देने गए थे जैन जाएंगे ये हमेशा होता रहा है कि कम्प्लेनेंट वो उसकी फैंबली को प्रलोबन देना कराना दंकाना इस प्रकार की शिकायते आम जो जगन अपराद है उनमें पुती है इसमें भी मैंने सही किया गया उसमें मुकदमा दर्ज किया गया है उन दोनों के खिलाब भी एक कोई अज्याद है उस अज्याद का भी पता लगाया जाना चाहिए कि कौन धंकाने गए फिर इस बच्ची को इसके परवारी जनों को पून सुरक्षा प्रतान की जानी चाहिए जिससे किसी प भी आप से समगने चाहरा हूँ धराने घमकाने के लिए वही नजाये गा जिसका कोई ले नदेना होगा उस केस से वहीन जाएगा जब कैसे वह क pytorशंटा है तो कोई धरने घमकाने जाएगा करते ने मन में आनगाय अदालत में है जब कर नहीं तो डर क्यों राशित जो है वो वहां का नगर पंचायव का ध्यक्ष बताए जाता है जैसिंग कोई उसके साथ ही है कोई एक और साथ में था इस तो भाविक बात है कि केस को बिड्रॉ करने के लिए केस को डाइल्यूट करने के लिए धमकाने अगर गए है आरोप लगाया है परवारी जनो नीती शर्मा जी भारत में महिलाओं के विरुद्ध अपराधों को लेकर जितने तरह के कानून है उन सबका एक सामोहिक मूल स्वर है अफ्टर निर्भया खासतोर पर एक मूल स्वर तै किया गया आरोपी को सिद्ध करना होगा कि उसने अपराध नहीं किया अन्य था महिला के साथ खड़ा होके चलेगा यह मूल स्वर है जहां तक मुझे समझ है कानून की जैन साब गला तो नहीं किया रहा है मूल स्वर यह है जिस जो एक्यूस्ट है वह अदालत में साबित कर दे कि उसके लगे आरोप जूटे तो बात बन जाएगी अन्य था परक्रिया च हो सकती है 12 साल की बच्ची जो खेलने की उम्र है वो किसी शडियंत्र दुनियादारी के खेल से तो प्रभावित रहे हो सकती समानिता यही मार्धारना सब के मन में है नीतिजी एक शब्द आता है victimization of the victim यानि कि जो पीडित है उसको और पीडित किया जाए जिस प्रकार से बीजी साब कह रहे हैं जैन साहब कि केस को dilute करना केस को withdraw करना और एक ऐसा pressure डालना कि अपराध ही अपने आप में जो सशक्त है politically संवरक्षन मिल रहा है पैसे से सशक्त है तो यानि कि अगर आपके पास पैसा है और आपके पास सकता है आपके पास power है तो आपके पूरी डालूट करने का प्रियास कर सकते हों यह सच्चा कि न्यायतंत्र बोलता है कि अपराधी को अपने अपराध सिर्थ करने होंगे अदर्वाइस विक्टिम की जो statement है उसको ही follow किया जाएगा लेकिन विक्टिम को court के बाहर साक्षे आप खुच डीजीपी साब बोल रहे हैं और यह हर केस में होता है अंताब जाए यह हर जगा होता है कि जो निर्बल है जो पिछड़ा है जो दलित है जो सक्षम नहीं है उसको किस परकार से power के थूँ पैसे के थूँ उसको दबाया जाए अभी तो शुकर करें योगी जी की सरकार बढ़ना बच्ची का हत्या भी हो आपके मैंडेट ने एक अपराधियों को संदक्षन देने वाली सरकार को सामने विखा कर रखी है और यह अभी तो आए है जणाब अभी तो मात्रसेहती सीटों पर यह आए है अभी तो शुरू हुए हूँ हो उनका कारेकाल तो जल्वे देखने को मिल रहे है आगे आगे कि इस प्रकार से वापिस से ना अपराधों का यहां पर कांड बढ़ जाए है जो कि इन ने हमेशा अपराधियों को संदक्षन देके आरे उसको उनको पॉलिटिकल नेरेटिव बनाता देश्मर में वो डाइलूट हुआ और पॉलिटिकल इसको नुक्सान हुआ अदालत में क्या होगा कचेरी में क्या होगा कोट कर सिपाही क्या कहेगा आईजी क्या कहेंगे बात की बात है राजनेतिक पार्टी को सबसे ज्यादा तो चिंता होती यह पॉलिटिकल नेरेटिव की बाकी तो जो होगा सो अदालत में होगा लेकिन पॉलिटिकल समाजवादी पार्टी को ऐसा लग रहा कि इस दुषकर्म कांडने के चलते समाजवादी पार्टी को राजनेतिक तोर पर और जो उसकी थियोरी है PDA की उस थियोरी को और उसके नरेटिव को नुकसान पहुंचा है मनुझे लिए देखें एक कठुवा में रेप केस हुआ था बच्ची का बेभी साथ वो मंदिर था आपको याद होगा साइब मंदिर था और मैं कंफर्म हो वो मंदिर तो उसमें समाजवादी पार्टी के कारिकरता गये थे धंडा लेके रेपिस्ट को बचाने के लिए आप मिताब जी अभ आप बता दीजिए संपा सपा वाले रहेंगों तो भी बता दिया एक बात जानना चाहता है और जो आपका सवार हमारे लिए जोद्या की जीफ पॉलिटिकाल माने रखती है बड़ा गुमान था भी जेपी को हमने हरा दिया और यह हो गया कि भाई हमने हरा अब एक बारा सा कि एक बारा साल की बालिका प्रेगनन्ट हो जाची है चीन चार महिने की पुलिस क्या कर रहा है और जब उसमें एंगल किसी ऐसा वेक्तिका आता है जिसका समाजवादी पार्टी से लेना देना है और वो जो आरोप है जो सही रिपोर्ट है मैं इस पर नहीं बॉल सकता क्या हुआ है हमें सब मालों हो पूरा एक एक चीज दो दिन में समाजवादी पार्टी ने एक एक चीज़्य कंफरम कर लिए कि क्या सही है क्या अगला लेकिन हम बोल नहीं सकते क्यों नियापाली का थोड़ी नहीं है हम जस्ट थोड़ी नहीं जो फैसला सुना देंगे वो अगर उत्तर परदेश में अपराद हो रहा है तो सवाल किसे होगा अधेश परसाथ इसे, काई SPA उनी को सुनता है क्या, DM उनी को सुनता है क्या, ठीक, यो कि आद इतना गहंटा मा जा रहा है क्या? ठीक हमनों जाद रुखना होगा, अशोक पांडे जी, एक प्रशना आता है, ये ठीक है, जो मुईद खान है, ये अवधेश परसाथ का खास है, बिल्कुल होता है, कुछ सांसत के विजायक के कुछ लग्य भग्य होते हैं, बिल्कुल अपना जिनका इलाके में वो उनके नाम पर रंग्वाजी भी करते हैं, वो सारी बात है ठीक है, लेके न, जब सरकार आपकी है, तो नीचे तक मैसे बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, किसी का साहस ही नहीं पड़े, वो सपा का नगर अद्ध्यक्षो, जिलाद्ध्यक्षो, वो करें कोई अद्ध्यक्षो, इससे क्य कानुन से बाद्ध्यक्षोति क्यों कि वसलेक्ष handle, सभी सघ्चाहिक्ष, जिलाद्ध्यक्षन्तार houses सच्दिश्क्स, परना आपको पता दें खिये, वो समाजवाद्यक्ष। पते नहीं रहता कहां चली गई अम मोहिन खान राजा हरी चंधों के उभर गए होते बड़ी तेरी के साथ नौजवानों से गल्पिया हो जाया करती है का के पान खाने चले गए होते और यह तो यह तो भला हो कि योगी आदितनाज जीती सरकार है इनका नगर अध्यक्ष को ल पार्लामेंट में एक सांसर ने कहा जैसराम यह कहते ते जैए और धेजर भगवान सीराम एके लड़ गए थे तो भगवान सीराम प्रवारी बने हो पांडे अधर यह तका मज़िशत करें अधर मत्यक्ति नहीं चाहते हैं यहां पश्वी पे जाराय हैं और दे जिसमारा कि अपाइज हो गया है कि अपने आपके सर्कार में हो सवाल समाजादी पाड़ी से कुद्धर में आएगा कि अपने पाड़ी के साथ बात करते हो समाजादी पाड़ी के साथ रेपाड़ी के साथ रेप होगा तो उनको दो में पतला जाएगा तो नोजवाद लोगे रेपिस्ट नहीं निकलते हैं बेतर्मी आती है ना कहा रहते हो बनारत में तो रहते हो ना तो पांड़े जी आप तो इससे जाएगा उसमें उसमें इससे ना आपी के रिश्चेदार से क्या बन भी एस्चु के जो रेप केस के परादी है आपी के अगे बाते बड़े प्रमुख हैं जो मुझे लगता है हमेशा ध्यान रखी जानी चाहिए ऐसे घंत और जगन्य अपरादों में राजनेतिक लोग जब आएं नेम्ड हो तो राजनेतिक पार्टियों को के नित्रतों को चाहिए कि उनसे दूरी बना लीजिए ततकार और कम चकम तब तक के लिए बना लीजिए जब तक वो अदालत से बरी होकर ना आ जाएं यह सामाधिक शुचिता और सार्णिक जीवन की मर्यादा का प्रश्ण है कांड कोई रहा हो हर कांड में यही होना चाहिए किसी पांड कांड रहा हो हर कांड में यही होना चाहिए हर पांड में यही होना चाहिए लेकिन जब आप उसको केरी करते हैं कंदे पर बिठा के चलेंगे तब कट घरे में खड़े होते हैं मोई खान को कंदे पर बिठाने की ज़रूत नहीं ना उसने नहीं पाप किया है छूट जाएगा किया है जाएगा मरेगा जेलेगा क्या दिक्कत है भारत को आजात कराने की लड़ाई में तो अंग्रेजों नोंका नाम लिखा नहीं है ऐसे लोगों के पीछे कोई नहीं खड़ा हो मेरी मान्यता यह है उनके लिए बुद्धिक का उप्योग करके तरक मत जुटाईए घनित काम है आख में आशू लाने वाला और हिर्दे मे अगनि पाईदा करने वाला काम है तो रश्य बीन जाना 60 साल के हैं सतर साल के में 75 साल के क्या है क्या रही है के बल वज्यानिक आधार ही सीचा लेतर के लिए वज्यानिक आधार ठीक होगा जैन साम मेरी बात से मत कोंगे इस त्री का बच्ची का महिला का शील भंग सव साल का बुंड़ा भी कर सकता है जैन साथ, शील भंग की परिभाषा बहुत व्यापक है, गरत कह रहा हूं कि जैन साथ, फिर आयू की आधार पर छूट नहीं हो सकती, एक बावा जेल में है, मनो जी आधव जी के लिए एक उधारण देता हूं, एक बावा जेल में बड़े नामी बावा थे, देश भर में आश्रम थे, और जैन साथ, एक बार बावा ने हम से कहा था, जब हम उनसे मिले, बोले इस जेम में यहां की सरकार और इस जेम में यहां क की सरकार रहती बच्छा क्या है वो जब गए जेल कि ऐसे ही कारिक्रम में तो उनके बकीलों ने भी कहा बावा बुढ़े हैं क्या है कि 27 बार सुप्रीम कोट में अलग अलग नामी गिरामी बकील जवानत की अरजी दाखिल कर चुके हैं करोड़ों रुपया कर्च हो गया बावा जेल से बाहर नहीं आया एक दिन के लिए भी वोलो सियावर रामचंद्र की जय बावा ने भी यही ड्रमा किया था कि मैं तो बु जबानत रिजेक्ट हो चुकी और जैन्साब देश का कोई है ऐसा बड़ा वकील नहीं जो उनके लिए बकारत नावा दाखिल नहीं कर चुका फिर भी जबानत नहीं भी मुझे नाम लेनिक जोतने सब समझी गया हुँग है उनकी शकल सूरत तो इस मोहित से भी जादा हो जाएगा सब कुछ भस्मी बूत हो जाएगा इस हाई से सब को एक स्वर से उस बालिका के पक्ष में ख़़ा हो नहीं होना चाहिए क्या यह क्या है PDA, CDA सब छोड़िए किस जादकी है मेरे लिए यह भी बहुत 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 है वो बच्ची है इतना ही बहुत है जाद तो हानिलाप के गोला गनित करने बाले लोग ढूने किसे जादकी होते मेरा सौर यही होता करना समाजवादी पार्टी को था विगि मैंने पहले भी इसी विशे पर कहा था कि बहतर होता इसको आप पार्टी से दूर कर देते बरी होके आजाता पार्टी में रख लेते दो पोस्ट और बढ़ा के दे देते आपका चेहरा उज्जुर रहता आपका कुर्ता भव्य रहता आप एक लखीर सेट करते और दूसरों पर दवाब बनता कि देखो हमने हमारे व्यक्ति का नाम आया हमने अलग किया लेकिन वैसा नहीं हुआ नाना प्रकार के तरकों के साथ लोग जिम्माइदान में उतर आए अब देश बाबु अंग्रेजी बोलने लगी अचानक से लोकसभाब के बाहर इस कीसे कांड़ पर अब तब तक हिंदी बोलने पर अंग्रेजी बोलने लगे बोले नो नो आई डोंट नो आपके घर में मामलाब हुआ वो घर है इलाका आपका वो आपका चेला है और आप यू डोंट नो आप जान गए आज करेने अफासी देदो अगर दोशी है पहले तो इस बात का च्या लखना चाहिए राजनेतिक लोगों को ये सुचिता ध्यान लखनी ही चाहिए अब ब्लिंक करते हैं स्क्रीन पर लोगों के मोबाइल की गाओ देहा तक लोग सुन रहे हैं कौन क्या बोल रहा है किस ने क्या बोला किस धंग से बोला उत्रपदेश में और कई ऐसी घटनाई घटी जो लोम हर्शक थी हर तरह से जिनकी निंदा की गए और निंदा की योग थी सर्वता थी उन घटनाओं में राहुल जी हातरस की घटना घटी ऐसी ही घटना ही लोम हर्शक राहुल जी प्रियंका जी हातरस के लिए निकल पड़े तुरन समाजवादी पार्टी हातरस के लिए निकली और तमाम लोग निकले इस गरीब परिवार के यहां भी जाना चाहिए था अकलेश जी को भी जाना चाहिए था राहुल जी और प्रियंका जी को भी जाना चाहिए था क्यों नहीं जाना चाहिए था वो पिछड़ी है इस लिए नहीं वो बच्ची है वो महिला है इसलिए जाना चाहिए था वहाँ उसकी जोपनी पर जाते समवेदन अव्यक्ति करते और बाहर आके फिर सरकार पर हमला करते कोई दिकत नहीं थी राजनेतिक लोग है सरकार पर हमला करेंगे वेपक्ष में लेकिन उसकी देहरी तक जाना चाहिए था अग्रेश जी को भी जाना चाहिए था और अवधेश परसाद को भी जाना चाहिए था आपके इलाके की घटना घट गई देश भर में उस पर अक्रो शेच चर्चा है अवधेश बाबू के पास समय नहीं जाना क्यों नहीं चाहिए था भाई वो नारा लगा रहे थे अवधेश के समय में सपाई नारा लगा रहे थे यह ना मतुरा नकाशी अवधेश पास जी जीत गए ना आप तो आपको अपन प्रके का विक्ति का परिवार संकर से गुजर रहा एक बारा साल की बेटी तो सांसद वहां मवजूद होता जाकर नहीं सांसद व्यस्त है किसे पार ने का सांसद होता उसको जाना चाहिए था नहीं जाएंगे अखलेश जी पीडिये की धारणा लेकर आये क्या अखलेश जी को जाकर उस परिवार के आसू के नीची अपनी हतेली नहीं लगानी चाहिए थी लगानी चाहिए थी राहूल गांदी उन्होंने लोग सभा में चक्र भी हूँ बताया ठीक बात ठीक बताया होगा वो राजन अखलेश जी तालग है लेकिन क्या संवेदना यह ने कहती कि राहूल जी या प्रियंका जी में से कोई एक जाता उस परिवार के पास कि नहीं कि क्यों नहीं गए इसके पीछे एक ही द्रश्टी दिखती है आरोपी जिस वर्ग से है आपको कहीं है इसा तो नहीं लग रहा कि इधर कुआ उधर खाई इधर जाए तो यह नाराज उधर जाए तो वह नाराज यह तराजू वाला जो द्रश्टिकून है यह ठीक नहीं अगर मोईद खान की जगा मालीजे कोई और नाम और कुछ और होता इसका नाम सुनील प्रसाद या कुछ और होता तो शायद चले जाते हैं लेकिन अब बीच में मोईद खान फस रहे हैं क्या इसलिए नहीं जा रहे हैं आप हिचक रहे हैं रभारत की राजनीत में यह हिचकी चाहट खत्म होनी चाहिए यह हिचकी चाहट सही फैसला लेने से रोकती है नयायए के रास्ते में अब रोध पैदा करती है मोईद खान है इसलिए नहीं जाएंगे लगम दूसरे लोग नाराज हो जाएंगे यह पिडिए है इसलिए जाएंगे यह ьलों तरकों के साथ नहीं खुला हो सकता वो भ्यवशारी है वक्ति है उसनिए उसकी निंदा होनी पर ना मैं पीड़ा को आख सकता हूँ, ना मैं संतोना की मात्रा तेकर सकता हूँ, हर समझदार व्यत्ति की ये जिम्मेदारी है कि इस परिवार के साथ ख़़ा हूँ, इसको न्याय मिलना चाहिए, दोशी कोई हो, किसी पारटी का हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, न्या इभाएं से उस परिवार को प्रभावित करने की दराने, धमकाने की कोशिश कर रहे हैं, इनके खिलाब भी निष्ठुरता और प्रामारिक्ता के साथ कारवाई होनी चाहिए, ये बला सामानी चलाना है कि लिखा दो मुकदमा देखें कैसे आगे बढ़ोगी, ये नहीं होन चाहिए, शाशन की शक्ती उस बच्ची के परिवार के साथ लगनी चाहिए, ताकि वो अपने मुकदमे को पूरी द्रठता के साथ लड़ पाए और आगे बढ़ पाए, राजनितिक दलों को अगर वो उस परिवार के साथ समवेधना नहीं वेक्ट कर सकते, तो इस मामले से कम से कम दूर रहे, ऐसा कोई भी हुरचना में मत फजिये, जिस्ते एक इंप्रेशन हे जाए कि कुछ लोग मोहिद खान के पक्ष में खड़ा होने के कोशिश कर रहे, मोहिद खान को अपनी लड़ाई अदालत में लड़ने दीजे, मोहिद खान आगे बढ़ो हम तुमारे स साथ है, ये नारा सुइकारी युग्य नहीं हो सकता, धन्यवाद.